तो दोस्तों दोस्तों आज का जो ये हमारा वीडियो है, इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक ऑर्गेनिक होममेड खाद लेके आई हूँ, जो आपके गार्डन के आप अपने सारे ही flowering plant में उसका इस्तेमाल कर सकते हो। गुड़हल जैसे पौधे में भी कर सकते हो, गुलाब जैसे पौधे में भी कर सकते हो, मोगरे जैसे पौधे में भी कर सकते हो। सारे ही पौधे में जो है दोस्तों इसका एक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर पौधे में कीड़े मकोड़े भी आके लग रहे हैं तो वो भी जो है दोस्तों चुटकी में गायब हो जाएंगे, कीड़े मकोड़े जैसी समस्या भी दूर हो जाएगी। मतलब ये जो है दोस्तों ऑल इन वन काम करता है। अगर आपके पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही है, फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो वो समस्या तो दूर होगी ही दोस्तों, लेकिन अगर पौधे में कीड़े मकोड़े आ रहे हैं तो उसके लिए भी ये एक बहुत ही बेहतरीन सा इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड का भी काम करता है। मतलब ये एक fertilizer के साथ साथ एक बेहतरीन सा इंसेक्टिसाइड भी है। आप इसका अपने पौधे में स्प्रे भी कर सकते हो या फिर जो है दोस्तों आप इसको अपने गमले में भी डाल सकते हो। अगर पौधे में फंगस वगैरह लग रही है तो वो भी दूर हो जाएंगी। ऊपर अगर गम पौधे में मकड़ियाँ वगैरह पौधे को ख़राब कर रही हैं तो वो भी चुटकी में गायब हो जाएंगी। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं किरण और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल छोटी सी बगिया में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जिस चीज़ का इस्तेमाल आज हम लोग करने वाले हैं दोस्तों वो देख सकते हैं, वो यह चीज़ है। यह जो चीज़ है दोस्तों ये आपके किचन में इस्तेमाल होने वाला बहुत ही मामूली सा चीज़ है। ये है चावल। चावल जो है दोस्तों वो सारे ही लोगों के घर में इस्तेमाल होता ही होता है। सारे ही लोग अपने घर में चावल बनाते ही बनाते हैं, लेकिन चावल का जो है दोस्तों इस्तेमाल हम लोग खाने के लिए करते हैं। उसके साथ साथ इसके जो है इसमें बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिशन जो पाए जाते हैं जिसके इस्तेमाल से हमारे पौधे में जो है दोस्तों वो बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आ सकती है और ये जो है बहुत ही अच्छा एक इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड का भी काम करता है। तो इसका इस्तेमाल कैसे आपको अपने पौधे में करना है, बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, आप सभी को आगे पता चल जाने वाला है। मैं जो है दोस्तों आप सभी को पूरा ही डिटेल में बताऊंगी किस किस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो और इसमें कौन-कौन से न्यूट्रिशन पाए जाते हैं और आपके पौधे में ये किस तरह से बेहतर रिजल्ट लेके आएगा। आपको अभी यह जान लेना है कि ये जो है दोस्तों ये बिल्कुल ही ऑर्गेनिक है। आपको आपके पौधे में किसी भी तरह की कोई भी जो है ये खराबी नहीं पहुंचाएगा। अगर आप थोड़ी सी भी क्वांटिटी में ऊपर नीचे भी करोगे तो भी ये आपके पौधे में बेहतर रिजल्ट ही लेके आएगा। किसी भी तरह की आपके पौधे में इससे खराबी नहीं होगी। सबसे पहले मैं बात करती हूँ दोस्तों कुछ क्वेरीज़ के बारे में जो ऑलरेडी मेरे पास आ चुकी हैं। वो सबसे पहले यह है कि उनका जो गुलाब का पौधा है, कुछ क्वेरीज़ मेरे पास आई थी जिनमें लोग बोल रहे थे कि उनका जो गुलाब का पौधा है उसके ब्रांचेज ही ब्लैक ब्लैक हो रही थी।
तो उस, वो जो है दोस्तों पूरे ही तरह से फंगस के चपेट में आ गया है, तभी उनकी जो ब्रांचेज हैं वो ब्लैक ब्लैक कलर की होती हैं। तो उस टाइम पे भी आप जो ये चावल का मैं बताऊँगी बना के उसका इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये एक बहुत ही बेहतरीन सा इंसेक्टिसाइड का काम करता है। उसके बाद दूसरा, अगर मोगरे जैसे पौधे में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, अभी मेरे पास ये भी क्वेरीज आ रही है कि उनका जो मोगरा का पौधा है उसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो उसके लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। मोगरे के पौधे में अच्छी खासी फ्लावरिंग आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि मोगरे के पौधे को फ्लावरिंग करने के लिए कैल्शियम का सोर्स मिलना जरूरी होता है। अगर पौधे को कैल्शियम का सोर्स अच्छे से नहीं मिलेगा तो पौधा फ्लावरिंग नहीं करता है। इसलिए ये जो चीज़ मैं बताऊंगी इसमें कैल्शियम की मात्रा भी बहुत ही अच्छी मात्रा में पाई जाती है, तो आपको मोगरे के पौधे में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी। गुलाब में तो जो है दोस्तों आप कर ही सकते हो, गुलाब के लिए एक ये एक बहुत ही बेहतरीन खाद है। गुलाब में नई नई ग्रोथ लाने के लिए, नई नई बेसल्स लाने के लिए, पौधे को हेल्दी रखने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है दोस्तों ये हमारे पौधे के रूट्स में काम करता है। हमारे पौधे के रूट्स को बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाने में ये काम करता है। और अभी के सीज़न में अगर हमारा गुलाब का पौधा का रूट्स अच्छा रहेगा तो पौधे में आने वाले सीज़न में बहुत ही अच्छी खासी बम्पर फ्लावरिंग होगी, क्योंकि आने वाला जो टाइम है दोस्तों वो गुलाब के लिए बहुत ही बेहतरीन टाइम बेहतरीन टाइम है। गुलाब का ग्रोइंग पीरियड आ रहा है, गुलाब का फ्लावरिंग पीरियड आ रहा है, तो अभी अभी से आपको अपने गुलाब के पौधे को तैयार करके रखना पड़ेगा, तभी जो आपका पौधा है वो आने वाले सीज़न में बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्म करेगा और आपको अपने पौधे से बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट भी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों अब मैं बताती हूँ आप सभी को कि ये जो हमने चावल लिया हुआ है इसका हमें अपने किस तरह से हमें खाद बनाना है या फिर इंसेक्टिसाइड बनाना है और अपने पौधे में इस्तेमाल करना है। तो डेली ही बेसिस पे जब आप चावल बनाते हो घर में, तो जब चावल को आप क्या करते हो, इस तरह से जब इसको जब धो के जब आप डालते हो, जब भी आप चावल बनाते हो तो दो तीन बार जो है दोस्तों आप पानी में इसको सबसे पहले धोते हो, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल करते हो चावल बनाने में। तो आप इसके पानी को आप क्या करते हो, फेंक देते हो। तो इसके पानी को जो है दोस्तों आप कभी भी ना फेंकें, वो चावल का धोया हुआ जो पानी होता है वो एक बहुत ही बेहतरीन सा खाद है। चावल के पानी में जो है दोस्तों लैक्टोबेसिल नाम का जीवाणु पाया जाता है, जो पौधे की जड़ों जड़ों को मजबूत बनाने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। तो इसके पानी को फेंकने के बजाय आप अपने पौधे में डाल सकते हो, जो इसमें जो है दोस्तों बहुत सारे पॉजिटिव जीवाणु पाई जाती हैं, जो हमारे पौधे को पौधे के रूट्स को हेल्दी रखने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करती हैं। और दूसरा जो है दोस्तों इसमें सात तरह की प्रोटीन, तीस तरह का फाइबर और पंद्रह तरह के एमिनो एसिड पाए जाते हैं, जो पौधे को नई नई ग्रोथ लाने में, नई नई बेसल्स लाने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करते हैं। और तो और इसमें जो है दोस्तों कैल्शियम की मात्रा भी बहुत ही अच्छी मात्रा में पाई जाती है और कैल्शियम की मात्रा से जो भी नई ब्रांचेज आती हैं वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी आती हैं। अगर पौधे को कैल्शियम की मात्रा अच्छी मात्रा में नहीं आएगी मिलेगी। तो जो भी नई नई ब्रांचेज आएंगी दोस्तों वो बहुत ही पतली साइज़ की आएंगी और वो हेल्दी नहीं होंगी। और उसके साथ साथ जो है दोस्तों इसमें फास्फोरस, आयरन, जिंक और पोटेशियम भी पाया जाता है। फास्फोरस और पोटेशियम की सहायता से पौधा बम्पर फ्लावरिंग करने के लिए तैयार होता है और आयरन, जिंक की सहायता से अगर पौधे की पत्तियां पीली होके गिर रही हैं तो वो समस्या दूर हो जाएंगी। पौधे में अगर नई नई ग्रोथ नहीं आ रही है तो वो भी दूर हो जाएंगी। ब्रांचेज अगर ब्लैक ब्लैक हो रही हैं तो वो भी दूर हो जाएंगी। तो ये एक कुल मिला के बहुत ही अच्छा जैविक उर्वरक के साथ साथ जो है दोस्तों ये एक होममेड बहुत ही अच्छा fertilizer है, बहुत ही अच्छा पौधे के लिए न्यूट्रिशन है। तो उस चावल के पानी को फेंकने के बजाय हम लोग अपने पौधे में इस्तेमाल करें तो हमारे पौधे में इससे एक बहुत ही बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अभी के टाइम पे जो दोस्तों जैसा कि अभी जो है वो सितंबर का महीना स्टार्ट हो चुका है, तो अभी के टाइम पे पौधे में बहुत ही ज़्यादा कीड़े मकोड़े, मकड़ियाँ, माइट्स वगैरह भी देखने को मिलती है, क्योंकि बरसात के टाइम पे जो है दोस्तों ये कीड़े मकोड़े जो है वो पौधे में बहुत ही ज़्यादा आके लगती हैं। तो इस टाइम पे ये जो चावल का पानी है ये एक बहुत ही बेहतर सा इंसेक्टिसाइड का भी काम करता है। आप इसका स्प्रे दो दिन के बीच में जो है दोस्तों दो दो दिन में अपने पौधे में कर सकते हो। आपके पौधे में कीड़े मकोड़े, मकड़ियाँ वगैरह अगर आके लग रही हैं तो वो चुटकी में गायब हो जाएंगी और जो है दोस्तों आपके पौधे को बिल्कुल स्वस्थ बनाए रखने में वो बहुत ही अच्छे से हेल्प करेंगी। तो चा तो चावल का पानी जो है दोस्तों ये कुल मिला के एक fertilizer के साथ साथ ये एक बेस्ट इंसेक्टिसाइड का भी काम करता है। तो चलिए अब किस तरह से आपको इसका fertilizer बनाना है वो मैं बता देती हूँ। ये एक बहुत ही आसान सा तरीका है। जब भी आप चावल बनाओ तो उसके पानी को जो है दोस्तों आप बिल्कुल भी ना फेंको, आप उसके पानी को स्टोर करके रख लो। उसके बाद जो है दोस्तों आपको क्या करना है, तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ जो है हमने एक कटोरा में इतना, एक कटोरा इतना चावल का जो धोया हुआ पानी है इसको लेके आके रखा हुआ है। इसमें जो है दोस्तों आपको एक एक के अनुपात में पानी का डाइल्यूट कर लेना है। मतलब जितना पानी आप लोगे उतना पानी आपको एक्स्ट्रा पानी आपको उसमें डाइल्यूट कर लेना है। ये जो हमारा fertilizer है इसके साथ साथ हमें और इतना पानी इसमें देना है। तो यहाँ हम लोग एक अदर कंटेनर में पानी ले लेंगे। ये है फ्रेश पानी और इसमें जो है दोस्तों इस fertilizer को हम लोग इस तरह से मिला देंगे। इस तरह से हमें मिला देना है। उसके बाद ये जो हमारा fertilizer है ये बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो चुका है। आप इसका स्प्रे जो है दो दिन के अंतराल में अपने पौधे में भी कर सकते हो। इसी तरह से आप पानी का डाइल्यूट कर लेना, उसके बाद आप अपने पौधे में दो दिन में एक बार स्प्रे कर देना। लेकिन स्प्रे आपको तभी करना है जब आपके यहाँ पे बारिश नहीं हो रही हो उस टाइम पे, क्योंकि अभी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा बारिश भी होती है। तो जब बारिश हो रही हो, गमले में ऑलरेडी पत्तियाँ गीली हो, तो उस टाइम पर आप इसका स्प्रे ना करें। जब गमले की में पानी गिरने के बाद जब धूप आ जाए, धूप आने के बाद सूख जाए तो आप उस टाइम पे इसका स्प्रे कर सकते हो। और उसी टाइम पे जो है दोस्तों आपको इस fertilizer का भी इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से पानी का डाइल्यूट करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इस तरह से गमले में दे देना है। ये हमारे एक गमले के लिए काफ़ी है। यहाँ जो है दोस्तों हमने कम से कम आधा लीटर से थोड़ा ज़्यादा हुआ होगा, इतना हमारा जो fertilizer है वो बन के तैयार हुआ था। और ये मेरा आठ इंच का गमला है तो इसमें हमने पूरा ही डाल दिया है ताकि जो रूट्स के नीचे तक ये न्यूट्रिशन पहुँच जाए और जो पौधे के रूट्स को ये हेल्दी बनाने में काम करता है वो इसी तरह से बेहतर तरीके से पूरे ही अच्छे से काम करे। तो इसी तरह से इसका इस्तेमाल जो है दोस्तों आप पंद्रह दिन में एक बार करें, आप स्टोर करके रख सकते हो, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसकी सहायता से आपके पौधे में गुच्छों में फूल आना शुरू हो जाएगी और पौधे में नई नई ग्रोथ आना भी शुरू हो जाएगी। पौधा जो है दोस्तों हेल्दी रहेगा तो पौधा बम्पर फ्लावरिंग करने के लिए भी तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से आप अपने पौधे की केयर करें, अपने पौधे को होममेड न्यूट्रिशन दें, आपके पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी। तो मेरी इस छोटी सी वीडियो में दी गई जानकारी अगर आप सभी को अच्छा लगा दोस्तों तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर से जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियोज़ आएँ उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।